नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल पर जिसका नाम है सिंपल Banking। आज की इस वीडियो में हम लोग accounting क्या है उसके बारे में बात करने जा रहे हैं और साथ ही हम लोग देखेंगे कि accounting और बुक कीपिंग में क्या डिफरेंस है, accounting cycle क्या होता है और जर्नल और लेजर में क्या डिफरेंस है। सो, accounting को बिजनेस का लैंग्वेज कहा जाता है और अगर हम लोग American Institute of Certified Public Account का डिफिनीशन देखें तो यह कहता है कि accounting में वैसे इवेंट को जिसको कि मनी टर्म्स में डिफाइन किया जा सकता है उसको हम लोग रिकॉर्ड करते हैं, उसको क्लासिफाई करते हैं, समराइज करते हैं, जिससे कि कुछ इन्फ्रेंस निकाला जा सके, कुछ रिजल्ट या इंटरप्रिटेशन निकाला जा सके। कई लोग ये समझते हैं कि अकाउंटेंसी और बुक कीपिंग दोनों ही सेम है, लेकिन दोनों में डिफरेंस है। बुक कीपिंग में हम ट्रांजैक्शन को ओरिजिनल एंट्री में रिकॉर्ड करते हैं, लेजर में रिकॉर्ड करते हैं, जबकि अकाउंटेंसी या बुक कीपिंग को भी इंक्लूड करता है। मतलब कि अकाउंटेंसी एक वाइडर कंसेप्ट है और अकाउंटेंसी में not only कि बुक कीपिंग आता है बट ऑल्सो हम लोग जो अकाउंट्स है उसका कंपाइलेशन करके एक इन्फ्रेंस निकालते हैं, एक कंक्लूजन निकालते हैं। Accounting cycle refers to a specific task, मतलब कि accounting process को कंप्लीट करने के लिए जो स्पेसिफिक टास्क है उसी को बोलते हैं accounting cycle. और accounting cycle monthly, quarterly, half yearly और ईयरली भी हो सकता है। अब हम बात करते हैं accounting process की, तो इसमें जो स्टेप्स हैं उसको देखते हैं। Accounting process में सबसे पहला स्टेप आता है कलेक्टिंग एंड एनालाइजिंग डॉक्यूमेंट्स। तो हम लोग सबसे पहले जो डिफरेंट डॉक्यूमेंट्स हैं, डिफरेंट सोर्स ऑफ डेटा है, उनको कलेक्ट करते हैं और उसको एनालाइज करते हैं। उसके बाद एंट्रीज को जर्नल में पोस्ट किया जाता है। पोस्ट जर्नल में एंट्री को रिकॉर्ड करने का मतलब ये होता है कि क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में जिस तरह से घटनाएं घटित होती हैं, जिस तरह से ट्रांजैक्शन होता है, उसके उसी आधार पर हम लोग उसको जर्नल में एंटर करते हैं। उसके बाद लेजर में उसको पोस्ट किया जाता है। सो एक पर्टिकुलर हेड का जो भी एक्सपेंस है उस पर्टिकुलर अकाउंट में पोस्ट कर दिया जाता है। Then उसके बाद ट्रायल बैलेंस बनाया जाता है। Trial balance double entry system पे बनता है। यह फाइनेंशियल स्टेटमेंट को बनाने में हेल्प करता है। उसके बाद हम एडजस्टमेंट एंट्री पास करते हैं, चेक करते हैं कि कहीं कोई मिस्टेक तो नहीं हो गया है। तो एडजस्टमेंट एंट्री को पहले जर्नल में पास करते हैं, फिर लेजर में, उसके बाद फिर ट्रायल बैलेंस में पास किया जाता है। एडजस्टमेंट एंट्री होने के बाद एडजस्टेड ट्रायल बैलेंस बनाते हैं।
एडजस्टेड ट्रायल बैलेंस के बाद फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाया जाता है। फाइनेंशियल स्टेटमेंट जैसे कि आपका balance sheet, income statement, cash flow, fund flow statement है, उनको बनाते हैं। और फिर जो एंट्री है वो उसको क्लोजिंग एंट्री को पोस्ट किया जाता है। क्लोजिंग एंट्री में जो जैसे कि आपका इनकम स्टेटमेंट है उसको ट्रेडिंग बैलेंस से ट्रांसफ़र कर देते हैं जो भी बैलेंस है, और इस तरह से इनकम स्टेटमेंट जो होता है वो नील हो जाता है। सो एक समय का, एक अकाउंटिंग पीरियड का क्या प्रॉफिट हुआ, क्या लॉस हुआ, इसी आधार पर तय होता है। और लास्ट जो प्रोसेस है that is post closing trial balance, asset liability और कैपिटल के जो अकाउंट होते हैं, जो मतलब इस ईयर का जो फाइनल बैलेंस है वो नेक्स्ट ईयर का ओपनिंग बैलेंस कहा जाता है, और इस तरह से पूरा प्रोसेस चलता है। अब हम बात करते हैं जर्नल और लेजर के डिफरेंस की। तो जर्नल का मतलब होता है कि सब्सिडरी बुक ऑफ अकाउंट है ये, लेजर जबकि प्रिंसिपल बुक ऑफ अकाउंट है। जर्नल में क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड होता है, जबकि लेजर में डिफरेंट हेड्स में ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड होते हैं। जर्नल में पूरा डिटेल नरेशन लिखा जाता है किसी भी ट्रांजैक्शन का, जबकि लेजर में ऐसा नहीं होता। जर्नल ट्रायल बैलेंस बनाने में हेल्प नहीं करता है, जबकि लेजर हेल्प करता है। और जर्नल को ओरिजिनल एंट्री कहा जाता है, जबकि लेजर को सेकेंडरी एंट्री बोलते हैं। जर्नल में जो एंट्री होता है उसको जर्नलाइजिंग बोलते हैं, और लेजर में जो एंट्री होता है उसको पोस्टिंग बोलते हैं। जर्नल का जो फॉर्मेट है उसमें पांच कॉलम होते हैं, जबकि लेजर में आठ कॉलम होते हैं, चार लेफ्ट चार राइट, और यह टी शेप में होता है। तो इस तरह से जर्नल और लेजर का डिफरेंस है। तो इस वीडियो में हमने देखा अकाउंटिंग के बारे में, बुक कीपिंग और अकाउंटेंसी में डिफरेंस को, और फिर उसके बाद accounting cycle को भी हमने देखा। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि यह वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो कैसा लगा इसको कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धूम मचाते रहिए। धन्यवाद।